अरे सर बहुत ही फ्रेश और नया डाइलोग था आप से पहले बस मुश्किल से 45 फिल्मों में इसुनाओगा मैंने हिमेश सर आप मुवी मद निकाल लगरो वो आपका सुरूर करके हर साल एक नई अल्बम दे दिया करो क्योंकि आप सिर्फ कानों में मिश्री हैं आखों में तो एसिड हो एसिड सो तुम्हें पता चली गया होगा कि हिमेश सर की एक नई मुवी आ रही है जिसका नाम बहुत सोचने के बाद इन्होंने रखा है बैडएश रवी कुमार तो हिमेश सर एक्टर प्रोडूसर सिंगर और डिरेक्टर तो खुदी हैं पर शाद अ इन्होंने वो रखा है जो लेड़ी सारे सोचल मीडिया हैंडल से शेड़ो बैंड है हिमेश सर चल के बहुत अच्छे आते हैं क्या चले हैं सर अभी भी 2008 में ही जी रहे हैं क्योंकि इस मूवी का सेट टाइगर जिन्दा है का कम और हिमत वाला का ज्यादा लग रहा है 15 साल पहले एक अफवा फैली थी कि हमेश रेश में के गाने सुनके बूत आ जाते थे तब का तो मुझे पता नी पर ये टीजर देखके जरूर आ जाएंगे रवी कुमार लीड रोल था थे एकस्पोज मूवी में जो की साथ 12 साल पहले आई थी लेकिन हीमेश र उसके उपर बने वे मीम से इतने मोटिवेट हो गये कि उस करेक्टर पे एक डेडिकेटेड मूवी बना दी हमें कोई रोटी कपड़े के लिए पैसे नहीं देता और इनको डेडिकेटेड एक मीम पे मूवी बनाने के लिए प्रोडूसर मिल जाते हैं समाज इतनी ते ते लाइट फ्लेश करने से क्या सोच रहा है वाई पीछे की ग्रीन स्क्रीन दिखेगी हिमेश सर का रोमेंस, कोमेडी, मेलोड्रामा के बाद अब एक्शन फिल्म में फ्लोप होने का इरादा है हिमेश सर प्लीज मैं बच्पन से आपका बहुत बड़ा फैन हूँ मेरी एक रिक्वेस्ट है प्लीज आप वो अपनी आपका सुरूर वाली कैप लगा के इंडियन आइडल का सीजन 69 जज़ कर लो बस हाँ सर पूरे हीरो दिख रहे हो सर पूरे एक्शन हीरो दिख रहे हो आपको देखके सिल्वेस्टर स्टेलोन का तो मूत निकल जायागा तोम क्रूज तो वेंटिलेटर पे चलायागा सीधर ये टीजर देखते ही तेरे शरीर में इतना खून नहीं होगा जितना रवी कुमार इक बार में फिर तो रवी कुमार जी को थेली के ओपरेशन की सक्त जरूरत है ये कोई प्राउड करने की बात नहीं है आपको मेडिकल इशू है उसको आप एग्जाइजरेट करके गुंडा करती फैला रहे है जितने तुम्हें हिच की नहीं आती होगी उतने तो रवी कुमार को हार्ट अटेक आ जाते हैं इतने तो तुम्हें कभी टाके नहीं लगे होंगे जितनी रवी कुमार की बाइपास सरजरी हो चुकी और यह सेम डायलोग लोड हमेश ने दी एक्सपोज मुवी में ही मारा था दस साल पहले, अब वापस सेम डायलोग मार रहे हैं इस डायलोग से इतना प्यार है, शायद लोड ने पचपन में ही लिख लिख ले होगा, यह एक दिन बड़े परदे पर जरूर मारूँगा, भी दो मुवी में मारेगे भी मन नी बरा, अब अगले तीन-चार सीरीज में ओर सेम डायलोग मार देंगे, मुझे तब भी को यह च सार हैं, बस रियल में ही नी बन पारे, सर मुझे पता चल गया, आप होमगार वाली राइवल बहुत अच्छे से चला लेते हो, उसमें से गोली आप एक छोडते हो, गाड़ियां तीन-तीन फूड जाती है, फोड ने के लिए अटलिस्ट गाड़ियां थोड़ी अच्छी मं और लोड हमेश की इस मुवी का ट्रेलर देखते ही, आएम डीवी ने भी अपनी वेबसाइट प्राइवेट कर ली, क्योंकि सिर्फ लोड हमेश इमडीवी को रेट कर सकते हैं, आएम डीवी कि इतनी उकाद नहीं है, जो लोड हमेश की मूवी को रेट करें अरे सर रख दो अपनी अवलदार वाली बंदू पूरे ट्रेलर में ठा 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 रहे, हमें पता चलिया, आप बहुत बड़े शाप शूटर हो, बहुत बड़े एक्शन हीरो, आप रियल लाइव में भी अपने गैंग बना ले ना, रेशमिया गैंग सर डायलोग तो चलो मान लिया, आपने लिखाए, पर एटलीस एडिटिंग तो अपने फोन पर खुद ना करते हैं, कोई नहीं, ये खाओ आप माइफिटनेस पीनट बटर, अब आपके सारे फेवरेट फ्लेवर्स, क्रंची, स्मूथ, क्रिस्पी सभी में अवलेबल है, औ अब टेस्ट के साथ साथ हेल्थ भी, और ये टोटली वीगन और यूस एफडिय दुआरा सेटिफाइड है, तो दे लिंक इन डिस्क्रिप्शन, गो और चेक आउट माइफिटनेस पीनट बटर, अब आपके दिल में स्टन डलवाते रहेंगे, सरवर तीन साल में मीम्स दे डिरेक्टर हिमेश रिशमिया, एक्टर हिमेश रिशमिया, लिरिसिस्ट हिमेश रिशमिया, डायलोग राइटर हिमेश रिशमिया, प्रेड्यूसर हिमेश रिशमिया, एडिटर हिमेश रिशमिया, और ओडियंस अल्सव हिमेश रिशमिया, अरे हिमेश सर बैडएश रवी वो बिस्तर पर नींद के अलावा कुछ नहीं लिए हमेश सर जो प्लेन एक्सप्रेशन के साथ डायलोग डिलिवरी करता है सिर्व उसकी वजए से ओसकर एक हमेश ने शमिया अवर्ड डिजव करता है उसमें कुछ एक्सपोज हुआ हो या ना हुआ हो पर हमेश सर की एक्टिंग तो पूरी एक्सपोज हो गई हमेश सर यहां पर एक बच्चे को सिंपथी दे रहे हैं जिसके दिल में च्छेद है इसलिए भगवान ने तुम्हारे दिल में च्छेद दे दिया अरे भाई तु गूंगा थोड़ी है वो तो भगवान चाहते हैं कि तू अच्छे से मेडिटेट कर सके नहीं भाई तू अंदा थोड़ी है वो तो भगवान जी परसनली तेरे साथ आख मिचोली खेलना चाहते थे नहीं भाई तू गंजा नहीं है वो तो भगवान तुझे बहुत एक्सपेंसिव बनाना चाहते थे इसलिए तरी टांट पर पिछ बना दी अब लोड इमेज की बात हो रही है और हम उनके इंस्टेग्राम रिल्स की बात ना करें बहुत बढ़ी ना इंसाफी होंगी तो गाई जब से इमेज सर को Reels का फीचर पता चला था तब से उन्होंने Instagram Reels के ऐसी rail बना दी जिम में Reels, घर पे Reels, शो पे Reels, नंगे Reels, अदनंगे Reels, घर के बाहर Reels, घर के अंदर Reels, अकेले Reels, दूसरों के साथ Reels मतलब कता ही Reels में चक्का जाम कर दिया, ट्रैफिक जैम लगा दिया, अल्गोरितम हैक कर दी सरीय, उन्चा सुवे साल में किस परकार के रखते हैं, खिड़की के बाहर हाथ भी निकाल लगखा, पैर भी निकाल लगखा, मुंडी भी निकाल लखी है जैस्ट बिकोज आपको अपने काउस दिखाने हैं, जै क्या हो गया आपको, आपकी तबियत तो ठीक है पिछले 2-3 साल से, और लोड हीमेज जो अपनी Reels में बीच में से गाने का फ्लो पगड़ते, लिप सिंक मारते हैं, आप इतने अन इंटेशनली फणी कैसे हो, और मुझे ये भी पता है कि हमेज सर को ये सब बहुती सीरियस, बहुती कला वाली चीज लगती होगी कि मैं ऐसे कैसे करते तो मेरे ज़े तो कोई करी नी सकता, पर सर बाहर बहुत फणी लगती है सच मैं हाँ सर मुझे पता चलिया, आपको वीट का ब्रेंड अमज़ेटर बनना है, बस प्लीज अपने बगल का प्रफ्यूम फ्लेक्स करने की और ज़रूरत नहीं है, प्लीज अब सामने वाले पर फोकस करो, यहां रिजोट में हो, खाना वाना मंगा, उसको भी खलाओ, खुद भी खाओ ओ भाई, थोड़ा दूर से रिल बना ले है, हमारे बच्च बच्च भी रात को रिल्स देख एंस्टाग्राम पर डर वर जाएंगे वो हिमेशन ने रिल्स का कॉनसेप्ट एक दम सोटेड कर दिया, नहीं, टिक्टोग वालो जितनी भी मैनत नहीं करनी तीन-चार सेकेंड के लिए कैमरा खोल ले है, पिछे अपना ही गाना बजा देना, बस बन गए रिल, दिन की चार-पांच तो ऐसे ही रिल बना देंगे सर ऐसा करो, इंस्टाग्राम के सर्वर अपनी रिल्स से गरम करके फूप दो, किसी और के लिए कोई स्कोप ही मत छोड़ो, कोई स्पेस ही मत छोड़ो हमारी तुम्हारी सुंदरा हो सुंदरा हो सुंदरा सबसे पहले लोग यूट्यूब पर 10-12 मिनिट की वीडियो बनाना और देखना पसंद करते थे, उसके बाद यूट्यूब की वीडियो भी एक दो मिनिट की बनने लगी, अब यूट्यूब शौट्स आगे वैसे इंस्टाग्राम पर पहले 60 सेगंड की थी रिल, उसके बाद 90 सेगंड की हो गई, लेकिन लोड को इतने लंबे टाइम फॉरमेट की ज़र्वत है ही नहीं हाँ, खतम हो गई, क्या देख रहे हो, इतनी थी, लोड मिनी व्लोग्स बनाते हैं, डेट डेट सेगंड के, so guys, आज के लिए इतना ही, और किसी को कोई हेट ने कुछ नहीं है, वो भी entertainment के लिए और हम से तो बहुत senior है, बहुत बड़े हैं वाई, हम तो fan रहे हैं, बच्प में लिंक मिल जाएगा, लास्ट में मिल जाएगा, आई-कार्ड वाई-कार्ड क्या लगा रहे हैं, वीडियो एंड में जो लगाते हैं, वहाँ पर स्टीकर दीख जाएगा, उसका भी, बस, अगली दो वीडियो बहुत कतरनाक आरी हैं, बस, धान दखना,